सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। तो आज हम आपको 19 मार्च 2024 मंगलवार के उपायों का वर्णन करने वाले हैं। एक ऐसा उपाय है जिसको आप करते हो तो तीन महीने के अंदर आपको वो प्राप्त होगा जिसके लिए आप कई महीनों से, कई वर्षों से प्रयास कर रहे थे। एक उपाय जिससे कि आप आपके घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा को समाप्त कर दोगे। यदि घर में आपका मन नहीं लगता, मन उच्चिष्ट होता है, ऐसा लगता है कि घर में रहना ही नहीं है, घर से बाहर ही जाना है मुझे, तो आपके घर में जो नकारात्मक ऊर्जा है उन ऊर्जाओं को समाप्त करने के लिए, हटाने के लिए केवल सात दुर्वा वाला ये उपाय कीजिए। उपाय किस प्रकार से करना है और हनुमान जी महाराज का ये उपाय किस प्रकार से करना है आपको, उसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। पर उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास में शेयर कर देना है। तो हम आपको बताने वाले हनुमान जी महाराज का वो उपाय जिससे आपको सब कुछ प्राप्त हो जाएगा। पर उससे पहले बोलिए जय श्री राम। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, 108 पत्ते लेके आने होंगे। अब 108 पत्ते किसके लाने हैं, आप देख रहे हो यह है सफ़ेद आंकड़े का पत्ता। ज़रूरी नहीं है कि आपको सफ़ेद आंकड़े का पत्ता मिले, यदि गुलाबी कलर का, पिंक कलर का जो आंकड़ा है वो भी मिलता है तो आप उसके पत्ते भी ले सकते हो। इस प्रकार से आपको कुल 108 पत्ते ले लेने हैं। और 108 पत्ते लेने के बाद में प्रत्येक पत्ते पर आपको सीताराम लिखना है चंदन से। क्या लिखना है? सीताराम। प्रत्येक पत्ते पर लिखना है आपको चंदन से सीताराम। अब जब आप सीताराम लिखोगे 108 पत्तों पर, तो 108 पत्तों में से 107 पत्तों पर आपको सीताराम लिखना है, 108, 107 पत्तों पर लिखना है, केवल एक पत्ते को छोड़ देना है जिस पर आपको चंदन से सीताराम नहीं लिखना, वो ऐसा ही रहेगा। अब इन पत्तों को आपको जोड़ जोड़ के, जोड़ जोड़ के माला बनानी है धागे में, धागे में जोड़कर माला बनानी है। और ये जो 108 पत्ते की माला बनाओगे, अब इसमें एक पत्ता ऐसा है जिसमें आपने सीताराम नहीं लिखा है, उस पत्ते को आपको उस माला में जोड़ना है। पर कहाँ जोड़ना है, या तो पहले नंबर पर जोड़ दो, या फिर इकतीसवें नंबर पर जोड़ दो, या इक्यावनवें नंबर पर जोड़ दो, या फिर आप चाहते हो कि किसी और स्थान पर जोड़ना तो किसी और स्थान पर पूरी माला में किसी भी स्थान पर उस पत्ते को आप लगा सकते हो। लगाने के बाद में आपको दो दीपक ले लेने हैं। कितने दीपक लेने हैं? दो। दो दीपक लेकर पहुंच जाना है हनुमान जी महाराज के मंदिर में। हनुमान जी महाराज के मंदिर में पहुंचकर सबसे पहले तो जो माला है आपके हाथ में, उस माला को, उस माला को अपने हाथ में पकड़कर आपकी मनोकामना बोलनी है। जो भी आपकी मनोकामना है, फिर वो विशेष से विशेष मनोकामना भी क्यों ना हो, श्री राम जी का नाम लेना है, जय श्री राम का जय घोष करना है और उसके बाद में उस माला को भगवान हनुमान जी महाराज को पहना देना है।
यदि मान लीजिए आप जिस मंदिर में जा रहे हैं वहाँ पर पंडित जी हैं और आप स्वयं माला नहीं पहना सकते तो आप उन पंडित जी को भी माला दे सकते हैं, पर उनको देते समय ये ज़रूर बोलना कि पंडित जी ये माला अभी के अभी पहना दीजिए। फिर आपको क्या करना है, दो दीप लेने हैं लंबी बाती के। कौन सी बात के? लंबी बाती के दो दीप लेने हैं। एक दीपक में डालना आपको तेल, तेल आप कोई सा भी डाल सकते हैं इसमें, और एक दीपक में डालना आपको घी। अब ये दोनों दीपक बालाजी महाराज के सामने रखने हैं। दोनों की बात रखोगे वो आपकी तरफ रखना, बालाजी की तरफ मत करना। दोनों की बात अपनी तरफ रखना, एक एक दीप प्रज्वलित करना। और जब आप दीप प्रज्वलित करोगे तो आपको प्रत्येक दीप पर आपकी कामना बोलनी है। कामना बोलते हुए आपको ये दीप प्रज्वलित कर देने हैं दोनों। मंगलवार के दिन सुबह सुबह मंदिर जाकर ये उपाय कर लीजिए। यदि मान लो आप सुबह सुबह ये उपाय नहीं कर पाए तो प्रदोष काल में शाम के समय जरूर जाइए और शाम के समय जाकर इस उपाय को करके आइए। भगवान हनुमान जी महाराज और श्री राम जी की कृपा से आपकी जो भी समस्या होगी, जो भी मनोकामना होगी, समस्या क्यों? क्योंकि वो पूर्ण नहीं हो पा रही, ख़त्म नहीं हो पा रही और वही आप ख़त्म करना चाहते हैं, वही मनोकामना के रूप में प्राप्त करना चाहते हैं। तो एक बार मंगलवार के दिन बालाजी महाराज का ये उपाय जरूर करके आए। अब दूसरा उपाय आपके घर से नकारात्मक ऊर्जा को समाप्त करने के लिए। उपाय किस प्रकार से है, क्या करना है आपको, सात दुर्वा लेनी है। अब आप दुर्वा देखते होंगे तो ऊपर पत्ती वाला भाग है और जो ज़मीन के अंदर भाग होता है, दुर्वा दो दो भाग होते हैं, दुर्वा के एक ऊपर रहता है और एक ज़मीन के अंदर रहता है। तो सात दुर्वा ज़मीन से बाहर निकाल लीजिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, प्रदोष काल में शिव जी के मंदिर में जाना है। शिव जी के मंदिर में जाकर आपको जो माता अशोक सुंदरी का स्थान है उस स्थान पर चंदन लगा देना है। चंदन लगाने के बाद में जो आपके पास में सात दुर्वा है वो सात दुर्वा समर्पित करनी है भगवान कुंदकेश्वर महादेव के नाम से। कुंदकेश्वर महादेव के नाम से सात दुर्वा समर्पित करो और समर्पित करने के बाद जब सात दुर्वा समर्पित करोगे तो आपको पता है जो दुर्वा जमीन, जो भाग दुर्वा के जमीन के अंदर होता है वो आपको जलाधारी की तरफ रखना है और जो पत्ती वाला भाग होता है जो जमीन के ऊपर होता है वो भाग भगवान शंकर की तरफ रखना है। फिर ये सात दुर्वा पाँच मिनट बाद उठा लेनी है। अब एक कलश जल भरना है अपने घर पर, सातों दुर्वाओं को घर लेकर आ जाना है। उन सात दुर्वा को अपने इस जल के कलश में डाल देना है। घर के प्रत्येक स्थान पर, कौन से स्थान पर? प्रत्येक स्थान पर आपके घर में हर जगह पर इन दुर्वा को जल में से यानी कि जल के कलश में से निकाल कर दुर्वा से जल का छींटन करना है पूरे घर के अंदर। और जब घर के अंदर छींटन करोगे तो आपको एक मंत्र बोलना है और वो है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जैसे जैसे आप छींटन करते जाओगे वैसे वैसे इस मंत्र को बोलते जाओगे। जब तक पूरे घर में छींटन ना कर दो तब तक आपको ये मंत्र बोलते रहना है और उस दुर्वा से बार बार कलश में डालकर आपके घर में छींटन करते रहना है। मात्र दो से तीन घंटे लगेंगे। आपके घर में जो भी नकारात्मक ऊर्जा या घर में मन उच्चिष्ट होता होगा वह पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी नकारात्मक ऊर्जा, और आपका मन घर के अंदर लगना प्रारंभ हो जाएगा। अब हम हमारे ही इस वीडियो के तीसरे उपाय की तरफ चलते हैं। तीसरा जो उपाय है वो है आपके घर से रोग बीमारी को दूर रखने के लिए क्या करना है, मंगलवार के दिन जो हनुमान जी महाराज होते हैं उनके उल्टे पाँव को आपको सिंदूर लेकर आना है। किसी भी कटोरी में, किसी भी पात्र में सिंदूर लेके आइए और जब सिंदूर लेकर आएंगे तो भगवान गतिमान जी का, जो हनुमान जी के भाई है, गतिमान जी का स्मरण करते हुए, गतिमान जी का नाम लेते हुए आपको वो सिंदूर लेकर आना है। अब आपके घर में छोटा सा एक कांच लेना है आपको, जिसके ऊपर आप एक त्रिशूल का निर्माण कर सके। तो गतिमान जी का नाम लेते हुए एक त्रिशूल का निर्माण कर दीजिए। त्रिशूल का निर्माण करने के बाद में इस कांच को, जो आपका घर है, घर की मुख्य दीवार है बाहर वाली, उस दीवार के ऊपर टांग देना है। ऐसे स्थान पर टांगना है ताकि सबकी नज़र उस पर पड़ती रहे पड़ती रहे। यदि आप ये त्रिशूल कांच के ऊपर बनाकर गतिमान जी के नाम से आपके घर के बाहर टांग देते हैं तो घर में यदि कोई व्यक्ति है जो बहुत बीमार पड़ा रहता है उसकी बीमारी ठीक होती है, और यदि घर में कोई बार बार बीमार हो जाता है, थोड़े दिन में ठीक हुआ फिर बीमार हो गया, तो उसके लिए भी ये उपाय किया जाता है ताकि घर के किसी भी सदस्य को कोई बीमारी ना घेरे, कोई रोग दुख तकलीफ ना हो। और घर में यदि परेशानी और दुख चल रही होती है तो वो परेशानी और दुख समाप्त हो जाती है। अब हम चलते हैं हमारे इस वीडियो के चौथे उपाय की तरफ। मंगलवार के दिन एक धतूरा, कौन सी चीज़? धतूरा। अब इस धतूरे को आपको समर्पित करना है भगवान शंकर के शिवलिंग पर। लेकिन समर्पित कैसे करोगे? जैसे कि आप ये धतूरा देख रहे हो, आपकी जो भी कामना है, जो भी मनोकामना है या जो भी आप शिव जी से मांगना चाहते हो, उसको मांगने के लिए हमको ये धतूरा समर्पित करना होता है। लेकिन समर्पित कैसे करना होता है? फोड़ कर। फोड़ कर कैसे? आपको इस धतूरे को फोड़ना होगा। जब फोड़ोगे तो ये हरी वाली स्किन हट जाएगी, अंदर का पल्प वाला भाग, जो बीज वाला भाग है वो आपको दिख जाएगा। उस भाग को आपको बाहर निकाल लेना है। बाहर निकाल के मंगलवार के दिन और प्रत्येक मंगलवार को ये आपको उपाय करना है। मंगलवार के दिन उस पल्प वाले भाग को भगवान शंकर के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है। जब शिवलिंग के ऊपर समर्पित करोगे तो पहले उस पल्प वाले भाग को अपने हाथ में रखना, जो कामना है। अब जैसे कोई माता बहन है जिनको रोग सता रहा है, रजस्वला धर्म से संबंधित कोई रोग है, वह भी ये उपाय अपने लिए करे। घर में कोई बीमार व्यक्ति है या फिर किसी माता बहन का बेटा जो नौकरी की तैयारी कर रहा है और चाहता है कि जॉब लग जाए, उसके लिए भी ये वह स्वयं भी ये उपाय कर सकता है। जब आप उस पल्प वाले भाग को समर्पित कर दो शिव जी के ऊपर, फिर आपको एक कलश जल समर्पित करना है। समर्पित कहाँ करना है? जो आपने पल्प चढ़ाया है, ये जो पल्प वाला भाग आपने धतूरा फोड़ कर समर्पित करा है, इसकी जो स्किन है बाहर वाली, उसको मत समर्पित करना, केवल अंदर वाले बीज वाले भाग को समर्पित करना और उसी भाग के ऊपर एक कलश जल भगवान हाटकेश्वर महादेव के नाम से समर्पित कर देना।
हाटकेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करते हो, दो, तीन या पाँच मंगलवार लगातार आप ये उपाय करोगे तो जिस कामना से आप उपाय कर रहे हो आपकी वह कामना अवश्य पूर्ण होगी, जरूर पूर्ण होगी। अब हम अपने अंतिम उपाय की तरफ चलते हैं। अंतिम उपाय वो है यही धतूरे वाला और अक्षत वाला उपाय। यदि आप चाहते हो घर से रोग बीमारियां दूर रहे तो एक भंग, एक धतूरा भगवान शंकर के शिवलिंग पर समर्पित करो और उस धतूरे के ऊपर थोड़े से अक्षत समर्पित कर दीजिए। प्रत्येक दिन आपको ये उपाय करना है, कम से कम सात दिन या फिर नौ दिन लगातार उपाय कीजिए। एक धतूरा और धतूरे के ऊपर थोड़े से अक्षत समर्पित कर दीजिए भगवान शंकर के शिवलिंग पे। घर से रोग रोग बीमारियां और दुख तकलीफ घर के बाहर ही रह जाएंगी, घर में प्रवेश नहीं करेंगी। तो ये थे मंगलवार 19 मार्च के उपाय। श्री तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्याम। जय श्री राम, हर हर महादेव।